नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आपका YouTube channel internet से सीखो में। दोस्तों, बिहार constable का जो है रिजल्ट का डेट जारी हो चुका है और कौन से तारीख में इसकी रिजल्ट आने वाली है और फिजिकल के लिए तैयारी में जुट जाए दोस्तों। और ये खबर जो है बिहार की तरफ से, और मैं आपको इस वीडियो में दो खबरें देने वाला हूं जो कि बिहार constable की रिजल्ट के बारे में होगा और अमीन के भर्ती के बारे में होगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक कर लें और घंटे के बटन को जरूर दबा दें ताकि जो भी वीडियो मैं बनाता हूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और हर न्यूज़ की जानकारी आप सबसे पहले पा सकेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख सकते हैं, बिहार constable रिजल्ट फिजिकल की तैयारी में जुट जाएं। खबरों में बिहार की नौकरी और आखिरी अमीन की जो भर्ती है को लेकर के हंगामा क्यों हुआ है, तो यह सारी बातें मैं आपको एक ही वीडियो में, दोनों न्यूज़ के बारे में मैं आपको एक ही वीडियो में देने वाला हूं। तो आप लोगों से अनुरोध है कि वीडियो के अंत तक बने रहेंगे, स्किप नहीं करेंगे। अगर आप स्किप करते हैं तो कुछ जानकारियाँ आप लोगों को छूट सकती है। तो दोस्तों, मैं आपको अब ले चलता हूं इसके न्यूज़ पे, और न्यूज़ पे जाने से पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहूँगा। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी आप लोग देख लें। तो दोस्तों, CSSC CHSL के लिए जो कि टीयर 1 का एग्ज़ाम होने वाला है उसका एडमिट कार्ड जारी हो चुका है और एडमिट कार्ड को किस तरह से डाउनलोड करना है मैंने इस वीडियो में सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है। और बिहार SSC inter level का जो मुख्य एग्ज़ाम का जो फॉर्म भरने का डेट था वो आगे बढ़ चुका है और कौन से तारीख तक में इस डेट दिया गया है वो मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। और जो भी कैंडिडेट विशेष सर्वेक्षण लिपिक के लिए भू राजस्व, राजस्व और भू सुधार विभाग में जिन्होंने फॉर्म को फिलअप किया हुआ था, जिनका चयन किया गया है, उनका ज्वाइनिंग और डॉक्यूमेंट चेक वेरिफिकेशन का जो है तिथि दी गई है और उक्त तिथि में आप लोग जा कर के आप अपना वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। और जो कैंडिडेट्स विशेष सर्वेक्षण कानूनगो में फॉर्म को फिलअप किए हुए थे और उनका चयन किया गया है, उनका भी डेट जारी हो चुका है। कौन से डेट में है मैंने इस वीडियो में सारी जानकारियाँ दी हुई है। तो दोनों दोस्तों आप लोगों से अनुरोध है दोनों वीडियो को भी आप लोग देख लेंगे। और दोस्तों, ITBP tradesman जो कि 2017 में इसकी भर्ती हुई थी और उनका जो है एडमिट कार्ड अब जारी हो चुका है और 22/3 को इसकी एग्ज़ाम भी है। तो दोस्तों, आप लोगों से अनुरोध है कि इन सभी सारी वीडियो को आप लोग बारी बारी से देख लेंगे और लाइक कर देंगे। और मेरे आई बटन पे भी आपको लेटेस्ट अपडेट के वीडियो के बारे में वहाँ पे भी आपको जानकारी मिलेगी, तो वहाँ से भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो मैं आपको अब लिए चलता हूँ उसके न्यूज़ पे जो कि मैंने आपको बताया।
बिहार पुलिस के बारे में और दोस्तों अमीन की भर्ती के बारे में, मैं इन दोनों के बारे में मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलते हैं इसके न्यूज़ पे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं 11,880 पदों के लिए दो चरणों में हुई है लिखित परीक्षा। अब शारीरिक दक्षता की तैयारी में जुटे हैं सभी। जी हाँ दोस्तों, सिपाही बहाली का परिणाम मई तक घोषित होने वाला है और बिहार पुलिस में सिपाही बहाली की लिखित परीक्षा का परिणाम मई तक आ सकता है। अभ्यर्थियों की बड़ी तादाद के चलते कॉपियों की जांच में 2 से 2.5 महीने लग सकता है। इसे देखते हुए संभावना है कि मई के आखिरी तक, जी हाँ दोस्तों, मई के आखिरी तक जो है रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। इसके बाद शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी और लिखित परीक्षा के आधार पर ही चयनित अभ्यर्थियों को इसमें जो है कई स्पर्धाओं में भाग लेना होगा और कॉपियों की जांच एक साथ जो है सिपाही बहाली के लिए दो चरणों में लिखित परीक्षा हुई थी। पहले चरण में 12 जनवरी को और दूसरे पालियों में परीक्षा आयोजित की गई थी, जो कि वहीं दूसरे चरण में दो पालियों में 8 मार्च को एग्जाम हुई है। और जानकारी के मुताबिक करीब 11 लाख अभ्यर्थियां जो है परीक्षा में शामिल हुए हैं। और चयन पार्षद के मुताबिक भले ही पहले और दूसरे चरण की परीक्षा के बीच लंबा अंतराल रहा, पर कॉपियों की जांच एक साथ होगी। इसमें से 2 से 2.5 महीने का वक्त लग सकता है और उम्मीद है कि जनवरी और मार्च में दो दो पालियों में जो हुई थी एग्जाम, कॉपियों की जांच जो है 2 से 2.5 महीने में 2.5 महीने लग सकता है। और 12 जनवरी को जो दो पालियों में आयोजित की गई थी पहले चरण की परीक्षा और शारीरिक दक्षता को जो 5 गुना अधिक का जो चयन हुआ था सिपाही भर्ती के 11,800 पदों पर बहाली की प्रक्रिया चल रही है। इसके तहत पहले लिखित परीक्षा हुई, उसके आधार पर शारीरिक परीक्षा के पद के मुकाबले 5 गुना अधिक अभ्यर्थियों का चयन होगा। यानी 11,800 जो पदें हैं दोस्तों, उनमें जो है 5 गुना आपका जो है चयन किया जाएगा। और दोस्तों शारीरिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की जो है मेधा सूची तैयार की जाएगी और शारीरिक दक्षता परीक्षा के तहत अभ्यर्थियों को जो है दौड़ और ऊंची कूद और गोला फेंक में भी भाग लेना अनिवार्य है। तो ये बातें थी दोस्तों जो कि मैंने आपको बिहार पुलिस के बारे में बताया। अब मैं आपको अमीन के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि अमीन बहाली में हो रही देरी से जो देरी को लेकर के जो है राजस्व सर्वे प्रशिक्षण संस्थान जो शास्त्री नगर में है, वहाँ पे बाहर में जो है विद्यार्थियों का जो है प्रदर्शन किया गया है और सामान्य अमीन के जो 550 पदों पर बहाली की मांग पर अड़े हुए हैं छात्र। अमीन बहाली में हो रही देरी से को लेकर के जो है छात्रों ने राजस्व सर्वे प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर के बाहर प्रदर्शन पर नाराजगी जाहिर की है। दिन भर चले इस प्रदर्शन में छात्र नारेबाजी करते रहे और शीघ्र बहाली की मांग पर अड़े रहे। पुलिस ने उन्हें संस्थान के बाहर हो रही असुविधाओं को लेकर वार्ता करने का भी आग्रह किया। सामान्य अमीन छात्रों की ओर से जिलाध्यक्ष त्रिभुवन कुमार और राजीव सिंह ने नेतृत्व में शास्त्री नगर थाने से राजस्व सर्वे प्रशिक्षण संस्थान शास्त्री नगर तक पैदल मार्च और मुख्य द्वार पर आक्रोशपूर्ण प्रदर्शन किया गया। अब प्रदर्शन को लेकर के निदेशक व विशेष सचिव ने वार्ता के लिए डेलीगेशन टीम को बुलाया। विस्तृत जानकारी देते हुए जिलाध्यक्ष त्रिभुवन कुमार ने कहा कि निर्देशक जय सिंह ने कहा, प्रक्रिया लगभग 20 से 25 दिनों में करते हुए रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा। यानी उन्होंने एक समय दिया जो कि 20 से 25 दिनों में जो है इसका रिजल्ट प्रकाशित किया जाएगा और उन्हें यह आश्वासन दे करके उन्हें वहाँ से भेजा गया। तो दोस्तों ये सारी बातें थी जो कि मैंने आप लोगों तक इस न्यूज़ को शेयर किया। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि जो भी कैंडिडेट्स बिहार पुलिस के रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं वो रिजल्ट इस वीडियो को जान करके, इस वीडियो को देख करके वह अपना मई में जो रिजल्ट घोषित होने वाला है और जो सामान्य अमीन के 550 पदों पर जो बहाली की मांग को लेकर के छात्र अड़े हुए हैं उनका जो है 20 से 25 दिन में उनका रिजल्ट आने वाला है। तो दोस्तों ये सारी बातें थी जो कि मैंने आप लोगों तक शेयर किया और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि जो भी कैंडिडेट्स होंगे वो इस वीडियो को देख सकें और समझ सकें। सो दोस्तों हमारा इस यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद।